तो हें गाइस वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चानल तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं दी डर्मा को डिजाइन बाइ डर्मेटलोजिस्ट इस ब्रैन का रिव्यू ठीक है तो मेरे पास फिलहाल इसके चार प्रिडक्स हैं जो हम देखेंगे आज के वीडियो में सबसे पहले मैं आपसे ये बता दू के मैंने कहां से इने पर्चेस किया है तो ये दोनों जो प्रिडक्स है 1% हालरोनिक संस्क्रीन एक्वाजल और 2% सालसलिक एसिट फेस सिरम ये दोनों मैंने डर्मा को की ओफिशल साइट से पर्चेस किया है दोनों की जो MRP है वो 499 है ठीक है यानि 499 इच यानि हो जाता है और मुस्ट 1000 रुपीज अब जिस समय मैं पर्चेस कर रहे थी उस समय डर्मा को पे सेल चल रहा था फ्राइडे सेल बाइवन गेट वन फ्री तो मुझे 474 रुपीज में ये दोनों भी पड़े 474 इसलिए क्योंकि online मैंने इसको मंगाया था तो prepaid जो orders होते हैं उस पे वो लोग 5% का या कुछ तो भी discount देता है तो मुझे 474 में ये दोनों products आगे अब बात करते हैं इंडो products की तो ये है 1% salicylic acid gel daily face wash और ये है 3% vitamin E daily face moisturizer इनकी जो quantity है वो लिखी हुई है 30 ml and 30 g मतलब ये full size product होके भी इसकी जो quantity है वो 30 ml और इसकी 50 g ग्राम है MRPs है 500 रुपीस तो इस हिसाब से इनकी जो quantity है वो बहुत अच्छी है करीबन full size products जितनी ही इनकी quantity है जिसकी मैं तारिफ करना चाहूँगे तो इन दोनों को ये sample है इन दोनों को मैंने smitten से 1-1 trial point पे मंगाया था अभी भी available है 3-4 product आपको dermaqoo के smitten पे मिल जाएंगे must buy them मेरी 100% recommendation है कि dermaqoo की products बहुत अच्छो होता अब जैसे कि मैंने बात करी कि ये दोनों product को मैंने सब्टेंबर में मंगाया था यानि अब चल रहा है December करीब इन 3 महिने से मैं इन products को use कर दिया हूँ और इनों ने इनके daily use ने मेरे face को कर दिया है एकदम clear मुझे जादा pimple problem नहीं है बहुत कम pimple आते हैं बट मुझे problem है blackheads और whiteheads की वो जो गंक होता है मुझे बिल्टपूल नहीं पसंद अपने face पे whiteheads और blackheads कौन सी लड़की को पसंद होता है यार बहुत गंदे की मचा देते है यार मुझे नहीं पसंद है तो इसी लिए मैंने इसे खरीदा था और ये बहुत सही है सच बोलू इन्होंने मीडी skin को अंदर से clear किया है हम food जो भार का खाते है वो भी काफी effect करता है तो try करो कि आप कम खाओ सो करते हैं फिर इनका review चलिए face wash से सो ये 1% salicylic acid का gel face wash है सो ये कुछ इस तरह की packaging में आता है वन पॉइंट में मैंने smitten से लिया था है काफी अच्छी डीन थी मुझे तो काफी अच्छा लगा ओके सो इसकी packaging कुछ इस तरह के आती है और यहाँ पे जो है ऐसी cap आती है जो से आप open करके इसे use कर सकते हो तो मैं जरा बता दू इसकी consistency कैसी है सो आप देख सकते हैं कि जैसे इस पर लिखा हुआ है जेल बिल्कुल वैसा है सो सबसे बहले इससे face wash करना होता है आपको मैं अपनी honest opinion बताऊंगी आप लोगों से जो भी है सो देखिए जैसे ही लगाते ही यह बिल्कुल cream जैसा हो जाता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में बिल्कुल creamy सा हो जाता है and then आपको इससे जो है face को wash कर लेना है ठीक है सो मेरा opinion तो यह है कि यह बहुत अच्छा face wash है अगर आपको try करना है तो सो मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए एक skin care वीडियो लाने वाली हूँ जिसमें मैं आपसे share करूँगी कि मैं already जो है मेरा एक favorite face wash है जो मैं इन 3-4 महिने से use करते आई हूँ और उसने मेरे face पे बहुत अच्छा काम किया है सो मैं उस product को कभी switch नहीं कर सकती बट स्टिल मैंने इसको try किया और इसके result से भी मैं बहुत खुश हूँ like मैं दिन में वो face wash उस कर लेती थी और रात में इसे कर लेती थी इसने मेरे skin को बहुत अच्छे से clean किया और ये जो harsh face wash होता है न जिसमें जादा जाग निकलता है वैसे सारे face wash इसको try कीजे के avoid कर सको क्योंकि वो face के लिए बहुत honey का रहो होता है तो next product है हमारा ये 2% salicylic acid का face serum जो अब ये next step है face wash करने के बाद जो आपको use करना होता है सो ये serum की जो fragrance है वो बहुत अजीब है अजीब इसे लिए है क्योंकि इसमें कोई fragrance नहीं है मतलब इसके जो original ingredients है उसी की में भी fragrance हो सकती है क्योंकि इसके अंदर कोई भी fragrance वगेरा नहीं है जैसे कि मैंने आपसे पहले बताया सो इसकी कैप कुछ इस तरह से आती है और आपको एक dropper मिल जाता है कुछ इस तरहीके का और ये glass bottle है सिरम कुछ इस तरह से running consistency में आता है इसकी original MRP जैसे हम पहले ही discuss कर चुके है 499 है और इसकी जो smell है ना हो सकता है कि starting में आपको अजीब लगे बर धीरे धीरे आपको आदत हो जाए तो जरा से लगा के थोड़ा सा ऐसे massage करना है और आप देखिए आपके skin में एकदम गायब हो जाएगा इतनी अच्छी तरीके से absorb होता है तो definitely thumbs up to this because यह बहुत अच्छा है और यह मेरा honest opinion है इसने यह salicylic acid है और यह blackheads और whiteheads पे बहुत असर करता है और जैसे यह claim करता है इसने किया भी so next product मैं यहाँ पर आपको show करना चाहूंगी यह 1% hyaluronic sunscreen aqua gel so इस sunscreen को मैंने बहुत use किया और यह बहुत सही है almost जो bottle है वो खाली हो चुकी है so बहुत छोटू सी पतली सी bottle है यह 1% hyaluronic acid है इसके अंदर so इसकी कुछ ऐसे plastic tap आती है और ऐसे pump वाले application में आता है so जैसे ही आप pump करोगे यहाँ से जो है वो product निकलता है बहुत सही है यह pump वाला क्योंकि ज्यादा गंदा नहीं होता कुछ नहीं और आप sunscreen देख सकते हो ना ज्यादा पतली है ना ज्यादा थिक है बहुत सही है लगाते ही एकदम absorb हो जाती है और जरा भी white cast नहीं छोड़ता है एक दम सही है ज्यादा चिप-चिपा भी नहीं लगता है काफी matte effect देता है और definitely thumbs up to this मुझे भी यह वाला तो बहुत अच्छा लगा क्योंकि यह तो main product थे acid serum और यह sunscreen जो मैं use करती आई थी चेहरे पर tanning वगेरा इसने होने नहीं दी और sun से तो बहुत protect किया है इसने और जैसे के मैंने पहले बताया के salicylic acid serum ने मेरे blackheads और whiteheads को remove करने में बहुत बड़ा role play खिया तो हमारा next और आखरी product है यह 3% vitamin E daily face moisturizer जिसे हम देखेंगे इसकी जो price है यहाँ पर 149 दिखी हुई है और 30 gram की इसकी quantity है अब यह एक sample size product है और इसकी original price का even 500 या 600 के around ही हो गया I don't know about the exact price आप डर्मागो की website पर चेक कर सकते है या फिर कोई भी online app पर आप देख सकते हो ठीक है यह भी इस तरह की tube में आता है आप देख सकते हैं बस आपको जरा सा लेना है और यह देखिए यह भी ना ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा running consistency में है लगाते बहुत अच्छा effect आता है आप देखो जरा सा भी oily नहीं है इसके सारे products जो है वो matte है मतलब ना ही अच्छा लगता है जो भी लगाने के बाद ना जादा ओली लगता है ना जादा ड्राय लगता है सो मेरी normal skin है ना ओली है ना ड्राय है तो मुझे काफी अच्छा लगता है यह सो definitely thumbs up for all these products मुझे ऐसा लगता है कि यह सारे products जो है लेने वर्थ रहे हैं सो आप भी तर्मागो कि products ट्राय कर सकते हो आप जहां से भी चाहूं वहां से पर्चस कर सकते हो मैं recommend करूंगी कि जितने भी प्रड़क्स मिटेंग प्रवेलेबल है definitely try it out so अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है so do like it comment कीजिए आपको क्या आगे वीडियो वगरा चाहिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी आपका opinion जरूर शेर करें और चाहे तो वीडियो को शेर भी कीजिए और subscribe तो आपने किया होगा और जो कर दिना thanks for watching bye guys take care